हालो फ्रेंट्स वल्कम टू माई चैनल जीओ जीओ जीओन आप सभी का मेरे चैनल जीओ जीओन पर हार दिक स्वागत है पुर्शों के बाय पैर के तलवे पर छिपकली पढ़ने का क्या मतलब होता है और इंदी गलती से पढ़ भी जाए तो इसके अशुप प्रभावों से बचने के लिए आप किन उपायों को कर सकते हैं जी हां आज का वीडियो बहुत ही खास है अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो इसे अभी सब्सक्राइब करने और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें दोस्तों पौराडिक शास्त्रों एवं धार्मिक ग्रंथों में कई ऐसे संकेतों के बारे में बताया गया है जिसके द्वारा हम अपने भविश्य में होने वाली शुब और शुब घटनाओं के बारे में पहले से ही जान सकते हैं परशुपक्षी और कई जीवजन्तों अपने कुछ क्रिया कलापों द्वार बविश्य में होने वाली शुब और शुब घटनाओं से हमें अवगत कराते रहते हैं इनी जीवजन्तियों में एक है छिपकली जी हां सभी घरों में समान रुप से पाई जाने वाली छिपकली बविश्य में होने वाली कई घटनाओं से हमें संकीत द्वारा अवगत करात जैसा कि पूर्षो के शरर के दाइं भाग और श्थ्रियो के शरर के बाय भाग पर छिपकली का गिरना शुब माना जाता है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं हाप सभी को पूर्षो के पैरों के तलवे पर छिपकली के पढ़ने अथवा गिरने का मतलब बताऊंगी तो आई जानते हैं कि यदि किसी पुरुष के पैरों के तलवे पर चिपकली गिरती है तो इसका क्या मतलब होता है दोस्तों शकुन सास्तर के अनुसार यदि किसी पुरुष के बाएं पैर के तलवे पर छिपकली पड़ती है अथ्वा गिरती है तो यह शुब नहीं माना जाता ऐसा माना जाता है कि निकट विश में आपको किसी निकसी प्रकार का नुकसान होने वाला है इसके अत्रिक्त आपको व्यापार अथ्वा नौकरी में घाटे की इस्तिती का सामना करना पड़ सकता है दोस्तों पुर्षों के बाएं पैर के तलवे पर छिपकली का गिरना अथ्वा पड़ना निकट विश में किसी निकसी प्रकार की छोटी बिमारी की आने का संकेत भी मा किसी भी अंग पर गिरती है तो सरप्रतम आप फस्त्रों को अवश्य बदले इसके बाद आप रिश्णान कर ले और हो सके तो आप भगवान शीव का दर्शन अवश्य करें हो सके तो आप अपने इस्ट देव का ध्यान करते हुए रक्षा मंत्रों का जाब भी कर सकते हैं इसके अत्रिक्त आप नमक से खुद को 5, 7 या 11 बार वार करके नमक को बाहर फेक सकते हैं दोस्तों आप उचित दान दक्षणा भी कर सकते हैं दोस्तों आई जानते हैं विज्ञान के नुसार मनुष्य के अंगों पर छिपकली के गिरने का क्या मतलब होता है विज्ञान के किसी के शरीर पर गिरती है तो अपने शरीर से चिपचिपा परदार छोड़ती है जो कि मनुष्य के आँख नाक और मुँ में जाने पर व्यक्ति को किसी प्रकार का नुकसान पहुचा सकती है तो हो सके तो चिपकली से दूर रहने का प्रियास अवश्य करना चाहिए कारण कुछ भी हो सभी की अपनी अलग-अलग मानताय मानी गई है विग्यान की माने तो मनुष्य के अंगो पर छिपकली का गिरना एक आम प्रक्रिया के अंतरगत माना गया है परंतिदी शास्त्रों की माने तो छिपकली के क्रिया कलाब कई गूर रह से चिपाई हुए हैं जो मन प्रपया मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें धन्यवाद